नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना श्रावण CLC Sikar से, मेरे साथ मेरे सीनियर बोटनी के सीनियर फैकल्टी सर्वेश यादव। आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से आप चर्चा करने जा रहे हैं STSE 2022 state level talent search exam 2022 जो टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के बच्चों की होती है, उसके VIDEO SOLUTION से पहले आपसे हम चर्चा करने जा रहे हैं। ये एग्जाम आज 18 दिसंबर को हुआ है, एक अच्छा एग्जाम बच्चों का गया। निश्चित रूप से आपने इसकी अच्छी प्रिपरेशन की है। ये एग्जाम मूल रूप से वो बच्चा देता है जो प्री फाउंडेशन का बच्चा होता है। तो आपकी CLC किस प्रकार से प्रिपरेशन कराती है उसकी चर्चा हम कर लेते हैं। Sikar में हम लोग 6, 7, 8, 9, 10 प्री फाउंडेशन लेते हैं, 11, 12, 13 NEET और JEE और NDA के कोर्सेज लेते हैं। Sikar में अपना खुद का स्कूल है सीबीएसई का, CLC इंटरनेशनल स्कूल, जो 26 जनवरी 2023 बसंत पंचमी से अगले साल के एडमिशन वहां स्टार्ट हो रहे हैं। राजस्थान बोर्ड का स्कूल अपना केवीएम है, कहने की बात ही नहीं है। तो Sikar में हमारा खुद का अपना स्कूल है सीबीएसई का, आरबीएसई का, NEET के लिए, JEE के लिए, NDA के लिए, और कहां से, सिक्स क्लास से। तो आप केवल स्कूल कराना चाहते हो तो आप स्कूल डाल सकते हो। आपको प्री फाउंडेशन कराना है, फाउंडेशन कराना है, टारगेट है तो जुड़ सकते हैं CLC के साथ। इसी के साथ अलवर हमारा खुद का सेटअप है, जहां हमारा खुद का स्कूल है केवीएम, वो राजस्थान बोर्ड का है। वहां 8, 9, 10 प्री फाउंडेशन है, 11, 12, 13 NEET और JEE दोनों कोर्स चलते हैं। कोरोना से पहले आप जानते हैं जयपुर सेंटर था हमारा, कोरोना में उसको हमने पोस्टपोन कर दिया था। तो 26 जनवरी 2023 वही बसंत पंचमी के दिन वापस उसको हम रीलॉन्च कर रहे हैं, रीओपन कर रहे हैं। वहां भी 8, 9, 10 चलेगा प्री फाउंडेशन, 11, 12, 13 NEET और JEE दोनों पे चलेगा। हाँ, Sikar में प्री फाउंडेशन 6, 7, 8, 9, 10 से है, अलवर जयपुर में 8, 9, 10 से। तो जुड़े CLC के साथ, एक अच्छी इंस्टीट्यूट जहां प्रॉपर बच्चों के साथ मेहनत करके जिसने एक पूरे Sikar को पहचान दी, एक व्यवस्थाओं के साथ, इसका अपना खुद का स्टडी मटेरियल, खुद की test series, एक अच्छी योग्य सक्षम टीम, एक सक्षम मैनेजमेंट के साथ एक काम करती है। तो दोस्तों देखें VIDEO SOLUTION STSE 10th class का भी और ट्वेल्थ क्लास का भी, ठीक है डियर। और अगले सेशन के सारे एडमिशन का प्रोसेस हमारा स्टार्ट हो रहा है 26 जनवरी 2023, उसमें बसंत पंचमी है, उस दिन से नए सेशन के एडमिशन स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप Sikar आए, विजिट करें, अलवर, जयपुर, Sikar विजिट। हाँ, जयपुर का एड्रेस आप जानते हैं, वो गोपालपुरा बाईपास पे जो पहले हमारा सेंटर था उसके पास ही बिल्डिंग हमने ली है। अलवर सेंटर आप जानते ही हैं, Sikar वेल नोन एड्रेस अपने आप में है। ओके दोस्तों, नमस्कार।
Hello dear student, my name is Nilesh Plania. I am working as academic head pre-foundation wing CLC Sikar. आइए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, ये हमारे पास है ट्रायंगल का मीन हमें दे रखा है 12, स्क्वायर का मीन दे रखा है 10, सर्किल का दे रखा है 4, एरो का दे रखा है 2। देन ये वाला इक्वेशन है, इसे हमें सॉल्व करना है। तो सबसे पहले हम लोग ट्रायंगल पे रखेंगे 12 मल्टीप्लाई, इस एरो का जो मीन है वो है 2 माइनस स्क्वायर का मीन है 10, फिर माइनस और 0 का मीन है 4। ये इक्वेशन को हमें सोल्व करना है। तो 24 ये माइनस 14, मतलब आंसर क्या रहेगा 10। अब जब 10 रह रहा है तो आंसर 10 थोड़ी है, हमारे पास तो रिप्रेजेंटेटिव है, तो option number fourth is a right answer.
Next, given x equals to 7, y equals to 3, z equals to 4, a equals to 8 and b equals to 5. In the given total find out the missing symbol. मतलब मिसिंग सिंबल है उसके ऊपर हमें नंबर बताना है। तो सबसे पहले b का जो वैल्यू है b plus x plus question mark plus a plus z plus y equals to 35, ये हमारे पास डिस्कशन हुआ है। अब b का वैल्यू जो है वो हमारे पास कितना है यहाँ से 5 प्लस x का वैल्यू कितना है 7 plus question mark plus a का वैल्यू कितना है 8 प्लस z का वैल्यू है हमारे पास यहाँ से 4 प्लस y का वैल्यू है 3 इक्वल्स टू z का वैल्यू है 4 इक्वल्स टू 35, यही तो है हमारे पास। तो ये है 7 और 5 12, 12 12 24, 24 और यहाँ से ये 3 27, मतलब क्वेश्चन मार्क इक्वल्स टू कितना हो जाएगा 35 माइनस 27, तो आंसर कितना हो जाएगा यहाँ से 8, और 8 पर आंसर क्या रहेगा हमारे पास ऑप्शन नंबर सेकंड, ये इसके अंदर हमारे पास आंसर रहेगा। क्लियर है यहाँ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in each of the following question given below a certain rule has been followed, you are required to find the missing number in the question following the same rule and choose the correct answer out the given option. फिर हमारे पास ये एक इक्वेशन दिया हुआ रहता है, इस इक्वेशन से हमें सॉल्व करना है। तो 6 into eight into three equals to two four three, हमें पता है कि बेटा इसका अगर मैं हाफ करता हूँ तो ये मेरे पास बनता है 6 इंटू 4, तो इसे मैं लिख लेता हूँ 23 और ये 3 एज इट इज रखा मैंने तो ये बना। इसका मैंने सेम पैटर्न में हाफ किया तो ये 3 इंटू सेवन, तो ये बना टोटल 21 और ये 1 एज इट इज है तो 211 बन गया। इसको मैंने हाफ किया तो ये बन गया 8 इंटू टू, तो ये हो जाएगा 16 और ये 3, तो 163। तो सेम पैटर्न में इसका भी हाफ कर देंगे तो ये आ जाएगा 4 और ये आ जाएगा 5, तो 20 और ये 7 एज इट इज आ जाएगा 207। Option number fourth is a right answer. Next है हमारे पास 12 का स्क्वायर, 12 का स्क्वायर प्लस 4, तो ये 148 आ गया। फिर ये हमारे पास आ जाएगा 14 का स्क्वायर प्लस 4, तो ये आ जाएगा 196। फिर ये आ जाएगा 17 का स्क्वायर 289 होता है, 289 में प्लस 4 करें तो 293 आता है। अब यहाँ से 15 का स्क्वायर, तो 15 का स्क्वायर प्लस 4, तो 15 का स्क्वायर होता है डबल टू फाइव प्लस 4 होता है double two nine. Option number first is a right answer. यहाँ से ये वाला वैल्यू रहता है 8 इंटू सेवन प्लस 4, ये 60 हो रहा है। फिर 12 इंटू फाइव प्लस 6, ये हो रहा है 66 हो रहा है। तो 26 इंटू फोर प्लस, अब सबसे पहले 4 का मतलब होता है इसका हाफ, 6 का मतलब इसका हाफ, इसका मतलब इसका हाफ। तो यहाँ से सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर पावर टू, फोर टू जा एट और ten, one zero four plus thirteen, three four seven one one, मतलब आंसर हो जाएगा double one seven. Option number third is a right answer.
नेक्स्ट है हमारे पास माइनस थ्री, माइनस थ्री और माइनस थ्री, तो इसमें से माइनस थ्री करेंगे, five minus three two, two पे option number second is a right answer. Next है हमारे पास B plus five G, G plus five L, L plus five Q, Q plus five, तो क्यू प्लस फाइव हो जाएगा वी। अब इसे चेक करेंगे, y minus five T, T minus five, ये माइनस फाइव का सीरीज बनेगा और यह भी माइनस फाइव का सीरीज बनेगा, तो fifteen minus ten, sorry fifteen minus five ten और टेन माइनस फाइव है फाइव, तो आंसर हो जाएगा V E. Option number second is the right answer. Next है eight to ten, ten to twelve, twelve to fourteen, फिर है minus one, minus one, minus one, फिर ये plus three, plus three, plus three, तो ये एम हो जाएगा। तो option number first is a right answer. मतलब पहला तो चल रहा है भाई आपका प्लस टू के अंदर, फिर दूसरा लेटर चल रहा है माइनस वन में, और तीसरा लेटर चल रहा है आपका प्लस थ्री में। इस तरीके से एक सीक्वेंस बनेगा और option number first is a right answer. अब हमारे पास दे रखा है in each of the following question given below there is a certain relationship between two given numbers, one the left side of the sign and the same relation lies between the number given on the right side of the sign and one of the given alternative choose the correct alternatives. हमें यहाँ से ये डिस्कस कर रहे हैं। अब सबसे पहले जो क्वेश्चन दिया हुआ है सिक्स का क्यूब, सिक्स का क्यूब माइनस वन कितना हो जाएगा टू फिफ्टीन, और फिर यहाँ से ये हो जाएगा सेवन का क्यूब माइनस वन, तो सेवन का क्यूब होता है two forty three, two forty sorry three forty three, और थ्री फोर्टी थ्री माइनस वन कर देंगे तो three forty two. Option number fourth is a right answer. Next ये हमारे पास बनेगा सेवन का स्क्वायर प्लस वन, ये वाला बन गया। तो यहाँ जो भी होगा तो इसे मैं वन फोर्टी फोर कंसिडर कर लो, तो ट्वेल्व का स्क्वायर, तो यहाँ जो नंबर ट्वेल्व होगा तो ट्वेल्व का स्क्वायर प्लस वन हो गया यहाँ से। 10 June 2018 was Sunday. What was the day of 10 June 2020 22 2020? अब हमें इसका डेट कंसिडर करना है 10। अब हमें पता है कि मई जून अगस्त 2 5 3, मतलब जून का कोड कितना होता है यहाँ से 5, 18 का 18, 2000 का 6, 4 4 जा 16 डिवाइडेड बाई 7, रिमाइंडर 1, ये कैंसिल हो गया, 22 रिमाइंडर 1, रिमाइंडर 1 का डे होता है संडे, मतलब रियल डे ही है इसका। तो फिर आगे इसका 10 जून 2022 का 20 का निकालते हैं भाई। 10 जून का कोड आपके पास वो सेम रहेगा 5, 20 2000 का 6, और 20 को अगर मैं यहाँ से कैलकुलेट करूं तो 4 5 जा 20 डिवाइडेड बाई 7, तो यहाँ से रिमाइंडर 1 ये कैंसिल हो गया, आपके पास यहाँ से रिमाइंडर रहा 4, और 4 पे होता है Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Option number third is a right answer.
M 13 है तो M का प्लेस वैल्यू 13 है, इसको 28 है मतलब 13 प्लस 1 प्लस 14 तो 28 हो गया। अब इसका कैलकुलेट करते हैं, 13 प्लस 15 प्लस 18 प्लस 5, यही तो है ना ऐसे, तो 15 और ये 20 हो गए, 20 30 ये 40 और 42 43, एक मिनट ये कैलकुलेशन मिस्टेक हो गया, 13 15 18 और 5, ये तो 20 हो गया, 20 20 40 40 ये 50 51। Option number first is a right answer. In a certain code road is R plus 1 minus 1 plus 1 and next last letter है माइनस 1, मतलब प्लस 1 माइनस 1 प्लस 1 माइनस 1 का सीरीज चल रहा है, तो यहाँ से प्लस 1 माइनस 1 प्लस 1 माइनस 1, तो एफ में जी, आई का एच, एस में एक ऐड किया टी और एच में माइनस 1 किया जी, तो G H T G. Option number first is a right answer. If P is at south of Q, if P is at south of Q and R is at the east of Q and R E is the east of Q, then in which direction is P with respect to R? R के रिस्पेक्ट में बतानी है, तो ये तो हो जाएगी साउथ और ये हो जाएगा वेस्ट, तो option number fourth is a right answer. Next question है 15, in a group of the cows and hens by counting it found to be the number of the total heads are 50। तो सबसे पहले नंबर्स ऑफ काउज और नंबर्स ऑफ हेंस कंसीडर कर लेते हैं, इसको x मान लेते हैं और इसे y। अगर इनके हेड की बात की जाए तो सबके हेड तो एक ही, तो x प्लस y इक्वल्स टू कितना आ जाएगा 50। एक इक्वेशन तो ये बन गई यहाँ से। And the number of the total legs are 180। तो सबसे पहली बात है कि y जो होगी वो तो 4 लेग्स होते हैं काउ के, और हैंड्स के कितने होते हैं 2x, ये कितने हुए 180। अब यहाँ से हम लोग इक्वेशन को सोल्व कर लेंगे। तो सबसे पहले तो मैं इस इक्वेशन को 2 से मल्टीप्लाई कर दूँ, टू एक्स टू वाई और ये हो गया 100। तो टू एक्स से टू एक्स कैंसिल हो गए यहाँ से, और फिर अगर हम लोग इसमें से टू वाई में से फोर वाई को लेस करें तो माइनस टू वाई आ गया, और फिर ये 100 में से माइनस वन एटी तो माइनस एटी, तो ये यहाँ से कट गया, तो y इक्वल्स टू कितना हो गया 40। तो y इक्वल्स टू 40 तो एक इक्वेशन थी हमारे पास, x plus y equals to 50, ये था ना इक्वेशन पहले। तो यहाँ से x क्या आ जाएगा, नंबर्स ऑफ हैंड से तो पूछे ना, x क्या आ जाएगा 10। Option number first is the right answer. If x is the sister of y, x is the sister of y and y is the daughter of k, y is the daughter of k, k is the husband of L, k is the husband of L. How is L related to y? L is related to y मतलब मदर। L क्या लगी y की, मदर ही तो लगी।
Length, breadth and height of the cuboid metal is 18 centimeter, 16 centimeter and 14 centimeter respectively. If by melting it some equal cube of the side 4 centimeter are formed. 4 centimeter के हमें इससे क्यूब बनाने हैं। Then number of the cubes is, मतलब टोटल क्यूब्स कैलकुलेट करने हैं, तो ये तो आगे 4, या यहाँ से आ जाएगा, अ, 4 से 4 कैंसिल हो गया, तो ये आ जाएगा यहाँ से 9 और ये आ जाएगा यहाँ से 7, तो 9 7 जा 63। Option number second is a right answer. फिर हमें दिया रखे हैं in a row of student A and B are standing on sixth and seventh position respectively from the left and C and D are standing on the fourth and fifth position from the respectively from the right. तो हमारे पास जो ए जो पर्सन दिया हुआ है वो और बी जो दूसरा पर्सन जो दिया हुआ है, ये ए इधर से कौन से नंबर पर दिया हुआ है हमें, सिक्स्थ नंबर पे, और ये कौन से नंबर पे दिया हुआ है, सेवेंथ नंबर पे respectively from the left, and the C and D are standing on the fourth and fifth position from the respectively from the right hand. मतलब C and D, तो ये तो हो जाएगा C और ये हो जाएगा D। तो C कौन से नंबर पे दिया हुआ है, राइट हैंड से फोर्थ पे, और ये कौन से नंबर पे दिया हुआ है इधर से फिफ्थ नंबर पे, position respectively from the right. When B and C interchange their position, मतलब जो इधर से सेवंथ नंबर की सीट B की है उस पे कौन आ जाएगा C, और जो इधर से फोर नंबर की सीट है उस पे कौन आ जाएगा B, क्योंकि B and C are, B and C are interchange their position, then B will be fifteenth from the left. तो B कौन से नंबर पे आ जाएगा, फिफ्टींथ नंबर पे आ जाएगा। तो यहाँ से पहली बात तो टोटल का स्टूडेंट निकाल सकते हैं, फिफ्टीन प्लस फोर माइनस वन, तो ये हो जाएंगे नाइनटीन माइनस वन एटीन। अब देखते हैं क्वेश्चन क्या हमसे डिस्कस कर रहा है। क्वेश्चन फर्स्ट है D's position from the left is, मतलब जो डी का पोजीशन है वो हमें लेफ्ट से बताना है। तो भाई बी का पोजीशन कौन सा है, फिफ्थ, सॉरी फिफ्टीन, तो इधर इसका हो जाएगा fourteen. Option number third is a right answer. Next है how many student are standing between D and A. D and D and A के बीच में हमें टोटल स्टूडेंट बताने हैं, तो डी और ए, तो यहां से यही तो है ना, तो डी इसका नंबर है सिक्स और डी का नंबर है फोर्टीन, तो टोटल स्टूडेंट कितने हो जाएंगे, मतलब सिक्स और फोर्टीन नंबर की जो सीट है उनके बीच में seventh number, eighth number, ninth number, tenth number, eleventh number, twelfth number, thirteen number, एक दो तीन चार पाँच छः सात, मतलब option number first is a right answer.
After interchange of the positions between B and C, C's position from the right will be, मैं उसी डायरेक्शन का यूज कर लेता हूँ। इसमें क्वेश्चन जो हमसे डिस्कस कर रहा था वो क्वेश्चन क्या डिस्कस कर रहे हैं, after interchanging of the position between B and C, C's position from the right will be, मतलब सी का पोजीशन है राइट से वो कैलकुलेट करना है हमें। तो सी का पोजीशन राइट से कैलकुलेट करना है, तो सी का पोजीशन राइट से इधर से सेवन्थ है, तो उधर से हमें जो कैलकुलेट करनी है सी की पोजीशन, इधर से सी का पोजीशन कौन सा आ रहा है, सेवन्थ आ रहा है। तो इधर से जब सेवन्थ आ रहा है, सी का पोजीशन इस साइड से सेवन्थ आ रहा है, टोटल एटीन थे ही हमारे पास, तो ये बन गई seven plus x minus one equals to eighteen, तो x equals to eighteen minus six equals to twelve. Option number fourth is a right answer. ये वाला हमारे पास एक डायरेक्शन दिया हुआ है। सबसे पहले रेक्टेंगल रिप्रेजेंट फीमेल, रेक्टेंगल जो होगा वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, फीमेल को रिप्रेजेंट करेगा। ट्रायंगल रिप्रेजेंट एजुकेटेड, ट्रायंगल जो रिप्रेजेंट होगा वो किसको करेगा, एजुकेटेड को। And circle represented rulers, circle जो है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, रूलर्स को। Circle represent to rural and square represent to players, और जो स्क्वायर है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, प्लेयर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। Is that clear? How many females are player, मतलब जो फीमेल्स हैं वो कितनी है जो प्लेयर है, तो फीमेल्स यही हैं जो प्लेयर ये है, एट और फिफ्टीन, तो एट और फिफ्टीन कितना हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री। तो option number fourth is a right answer. How many rural females are educated, मतलब रूरल फीमेल्स को हमें एजुकेटेड देखना है। How many rural females are educated, ये तो बताना है ना, हाउ मेनी रूरल फीमेल्स। तो सबसे पहले वापस इसी पे ऐसे यहीं से रिप्रेजेंट करेंगे, ये तो हो जाएगा फीमेल को, स्क्वायर रिप्रेजेंट कर रहा है किसको, प्लेयर्स को, ये रूरल को कर रहा है, और ट्रायंगल किसको करेगा, ट्रायंगल रिप्रेजेंट टू एजुकेटेड को, ये तो है ना। फिर हमें पूछा है how many rural females, rural females, तो रूरल फीमेल्स तो यही है फोर्टीन, सॉरी रूरल फीमेल तो फोर्टीन सिक्स एट, यही तो है ना टोटल हमारे पास। रूरल फीमेल आर एजुकेटेड, मतलब वो रूरल फीमेल और एजुकेटेड, तो रूरल फीमेल, तो रूरल फीमेल और इतनी है रूरल फीमेल, उनमें से एजुकेटेड होने चाहिए, तो six is a right answer, option number second is a right answer. फिर है इसमें वापस यही एक बार रिप्रेजेंट कर लेते हैं, रेक्टेंगल रिप्रेजेंट करेगा किसको, फीमेल को, ये करेगा रूरल को, ये करेगा हमारे पास एजुकेटेड को, और स्क्वायर रिप्रेजेंट कर रहा है किसको, प्लेयर्स को। How many males are educated, मतलब हमें ऐसे बताना है कि कितने मेल हैं एजुकेटेड, तो ये तो फीमेल है, एजुकेटेड टोटल है, तो आंसर होगा seven, option number first is a right answer.
फिर वापस यही है, प्लेयर है, ये फीमेल है, ये एजुकेटेड है और ये रूरल है। How many rural females are neither educated nor players, मतलब ऐसे कितनी रूरल फीमेल्स हैं। रूरल फीमेल्स आपके पास यही है, रूरल फीमेल्स नाइदर एजुकेटेड, जो एजुकेटेड नहीं होनी चाहिए, और नॉर प्लेयर, मतलब वो प्लेयर भी नहीं होनी चाहिए। तो आंसर कितना आ जाएगा 14। Option number third is a right answer. How many, इसमें वापस इसके ऊपर लिख देते हैं प्लेयर, ये है फीमेल, ये है एजुकेटेड और ये है rural. How many rural males are player, मतलब हमें ऐसे बताने हैं how many rural males are player, तो वो 12 ही होगा आंसर यहाँ से, क्योंकि ये तो फीमेल का रह रहा है ना बॉक्स और रूरल का यही है, तो मतलब ये तो काउंट होंगे नहीं, बस ये तो ये प्लेयर है नहीं, तो आंसर कौन सा आएगा 12। Next find the missing term in the diagram. यहाँ से सबसे पहले 1 का क्यूब माइनस वन जीरो हो रहा है। अब एक बार हम लोग इसी से सीक्वेंस कंसिडर कर लेते हैं, तो ये 2 का क्यूब माइनस वन कर दे, 2 का क्यूब होता है 8, 8 माइनस वन कितना हो जाएगा 7, ये हो जाएगा 3 का क्यूब माइनस वन हो जाएगा 27 और ये हो जाएगा 4 का क्यूब माइनस वन सिक्सटी थ्री, ये वाला। तो यहाँ हम लोग रखेंगे कितना 7 answer. Option number second is a right answer. 27 find the missing term in the question given below. तो सबसे पहले हम लोग इसके अंदर डिवाइडेड बाई 4 करें तो ये 4 आ जाएगा और ये आ जाएगा, डिवाइडेड बाई 2 करें तो आ जाएगा 7, और 7 और 4 का 11 सम होता है, इसको करेंगे 6 से तो 7 आ जाएगा और इसको करेंगे तो ये 9, 9 और 7 16। तो सेम पैटर्न फॉलो कर देंगे, इसको 3 से किया तो यहाँ 6 और इसको 5 से किया तो 8, 8 और 6 कितने होते हैं 14। Option number first is a right answer. Next question है find the missing term in the question given below. निम्न प्रश्न में लुप्त पद बताइए। तो यहाँ से ये है प्लस फोर, ये है प्लस सिक्स, फाइव सिक्स इलेवन, ये प्लस फोर, ये प्लस सिक्स, तो यहाँ से माइनस फोर कर देंगे तो सेवनटीन माइनस फोर हो जाएगा थर्टीन, थर्टीन पे एम। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करते हैं। A is the son of, A is the son of C, C and D are sister, C and D are sisters of each other. F is the mother of E, F is the mother of E, B is the sister of A, B is the sister of A, E is the brother of D, E is the brother of D. तो ई ब्रदर है तो एफ इनकी मदर दिया हुआ है ही हमें कि F is the mother of E. फिर कह रहा है कि how is C related to F, how is C related to F, मतलब सी रिलेटेड टू एफ मतलब डॉटर हो जाएगी यहाँ से। How is A related to E, how is A related to E, तो ए जो है वो ई का क्या है, नेफ्यू है यहाँ से, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है how is C related to B, how is C related to B, How is C related to B? C is the mother of B. तो आंसर हो जाएगा यहाँ से C is the mother of B. चलो next question, which number has come maximum times in the following number series? N U M B E R series, number series, ठीक। तो सबसे पहले टू को काउंट करते हैं, तो टू है one time, two time, three time, four time, five time, ये फाइव टाइम्स है। थ्री को काउंट करते हैं तो one time, two time, three time, four time, five time और ये सिक्स टाइम्स। फिर फाइव को काउंट करते हैं तो वन टाइम आ जाएगा यहाँ से, टू टाइम आ जाएगा। फिर सेवन को काउंट करते हैं हमारे पास तो सेवन है वन टाइम ओनली। फिर फोर को हम लोग काउंट करते हैं तो फोर हमारे पास आ जाएगा one time, two time, three time. ये सब के सब टाइम्स हैं हमारे पास। फिर हमें कह रहा है कि ये टोटल नंबर हमारे पास यहाँ डिस्कस हो ही गए हैं यहाँ से। फिर हम लोगों के पूछा है कि how many, how which number has come maximum times, तो थ्री नंबर ही है, मतलब option second is a right answer. If sky is star, star is earth, earth is cloud, cloud is tree and tree is book, then where does the bird fly? Then we know that the bird fly in sky and sky is called star. Option number fourth is a right answer. Next question है 34. If in a certain code language word is written as that code, W का अपोजिट होता है 4, O का अपोजिट 12, R का अपोजिट 9 और D का अपोजिट 23, मैन का अपोजिट हो जाएगा 14, 26 और 13। तो वुमेन का हमें डिस्कस करना है तो ये हो जाएगा 4, 12, 14, 22, 13। Option number first is a right answer. Next है how many squares are there in the figure, तो हमें पता है 1 2 3 4 और ये 5, तो इसमें 5 है तो ऐसे फिगर हमारे पास 3 है, तो 5 3 ज़ा 15। Option number third is a right answer. Next, what will be the angle between the hour hand and the minute hand of a clock at the time 8:24, मतलब आठ बजकर चौबीस मिनट पे हमें बहुत हैंड्स के बीच में एंगल कैलकुलेट करना है। तो इसके लिए जो फॉर्मूला हम लोगों ने है eleven by two into minute minus thirty into hour, तो इलेवन बाई टू मिनट की वैल्यू है twenty four minus thirty into hour है एट, तो ये है ट्वेल्व, तो ट्वेल्व इंटू वन थर्टी टू माइनस ये हो जाएगा टू फोर्टी। अब इसको करेंगे तो एट वन जीरो एट, मतलब option number second is a right answer. If one of fourth of 50% of the number is equal to third of 60% of another number, then what will be the ratio of the first number and the second number? इसे इक्वेशन बना के हम लोग 50% और इक्वेशन बना के डिस्कस करेंगे तो आंसर आ जाएगा 16 ratio 5। Next, Ram and Kishan are good in both biology and physics. इसका चार्ट बना लेते हैं। सबसे पहले हम लोग हमारे पास है सब्जेक्ट कौन सा है, बायो है एक, एक केमिस्ट्री है हमारे पास बायो, और एक फिजिक्स है हमारे पास, और फिर है हमारे पास हिंदी है, और फिर है मैथ। ये सब्जेक्ट है। जो सबसे पहला पर्सन है वो है Ram, Ram and Kishan, both are good in biology and chemistry, both are good in biology and chemistry. Ram and Hari, Ram and Hari are good in biology and physics. Biology तो इसमें है ही और फिजिक्स इसमें और आ जाएगा राम और हरि में। अब सबसे पहले सचिन एंड गौरव, तो ये तो ले लेते हैं हम सचिन को और ये ले लेते हैं गौरव को। ये लो, अब एक चार्ट हमारे पास बन गए हैं यहाँ से। Hari, Sachin and Gaurav are good in both physics and Hindi, मतलब हरी, सचिन और गौरव, हरी, सचिन और Gaurav are good in physics and Hindi, are good in physics and Hindi, are good in, Hari and Gaurav are good in physics and mathematics, Hari and Gaurav, Hari and Gaurav are good in physics, तो ये तो फिजिक्स है ही, और मैथ इन मैथमेटिक्स आल्सो। कौन कौन है ये? Hari and Gaurav are good in both physics and mathematics. तो एक तो हरी मैथमेटिक्स में आ जाएगा, हरी कौन से नंबर का है, यहाँ से थर्ड नंबर का है ना हरी, तो यहाँ से फर्स्ट सेकंड थर्ड ये हरी आ जाएगा। और Gaurav are good in physics and mathematics, Gaurav भी हो जाएगा फिजिक्स और मैथमेटिक्स के अंदर। फिर दिया हुआ है हमारे पास physics and mathematics, Sachin and Gaurav are good in both chemistry and Hindi, Sachin और Gaurav are good in both chemistry and Hindi, Sachin and Gaurav are both in chemistry and Hindi, chemistry and Hindi, ये इतना एक बन चुका है हमारे पास। Who is good in physics chemistry bio? Ram, option number first is a right answer. Who is good in physics math but not chemistry, मतलब ऐसा चाहिए जो फिजिक्स मैथ और केमिस्ट्री, फिजिक्स और मैथ में तो अच्छा हो और केमिस्ट्री में नहीं हो, फिजिक्स मैथ में अच्छा हो केमिस्ट्री में नहीं हो, फिजिक्स में और मैथ में तो अच्छा हो, तो फिजिक्स मैथ में ये रहा और ये केमिस्ट्री में नहीं है, फिजिक्स मैथ में ये नहीं है, फिजिक्स मैथ में ये है, केमिस्ट्री में ये है, तो हमें तो ऐसा चाहिए जो फिजिक्स केमिस्ट्री में और फिजिक्स और मैथ में हो, केमिस्ट्री में नहीं हो। मतलब हैरी ऐसा है जो फिजिक्स में भी है और मैथ में भी है, बट केमिस्ट्री में ये अच्छा नहीं है। और हमें यही चाहिए था, फिजिक्स और मैथ में अच्छा होना चाहिए बट केमिस्ट्री में नहीं है, तो आंसर हैरी हो जाएगा। Who is good in physics, bio and Hindi? Who is good in physics, bio and Hindi? Physics में चाहिए, बायो में चाहिए और हिंदी में चाहिए, ये चाहिए ना। तो फिजिक्स में ये है लेकिन हिंदी में नहीं है, तो ये वाला फिजिक्स, हिंदी और बायो, मतलब Hari is good in physics, Hindi and bio, physics, Hindi and bio, Hari ही आंसर हो जाएगा। Option number third is right answer. अब हमें बताना है in which of the following question four words are given out of which three are alike in the same manner and the fourth one is the different, choose the odd one. Ton है, ग्राम है, गैलन है, किलोग्राम है, तो ये तो एक लिक्विड फॉर्म में है और ये वेट की यूनिट है, तो option number second is the right answer. Africa, Australia, America, China, यहाँ से आंसर चाइना हो जाएगा। ये कॉन्टिनेंट्स है, China is a country. Next है थर्टीन का रिवर्स थर्टी वन, ट्वेंटी फोर का रिवर्स फोर्टी टू और सिक्सटीन का रिवर्स सिक्सटी वन और थर्टी, सिक्सटी वन और थर्टी फाइव का रिलेशन फिफ्टी एट से नहीं है, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ यहाँ से आंसर बनेगा ना, क्योंकि ये दोनों रिवर्स में है, ये दोनों रिवर्स में है, ये दोनों रिवर्स में है, तो option number fourth is the right answer. फिर हमारे पास है वन का स्क्वायर प्लस वन, वन का स्क्वायर प्लस वन, फिर फाइव का स्क्वायर प्लस वन ये है, और फिर ये इलेवन का स्क्वायर प्लस वन हो जाएगा, तो बट ऐसा नहीं है, तो option number third is a right answer. फिर यहाँ से है वन, वन इंटू वन, सबसे पहले मल्टीप्लाई बाई वन, फिर multiply by two, multiply by three, multiply by four, multiply by five, तो ये वन ट्वेंटी आएगा। अब मल्टीप्लाई बाई सिक्स करते हैं तो सेवन ट्वेंटी आएगा, तो मतलब one twenty option, option number third is the right answer. फिर हमें यहाँ से करना है थ्री सेवन फिफ्टीन ट्वेंटी सेवन, तो थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस वन सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन प्लस वन फिफ्टीन, फिफ्टीन में ऐसे तो नहीं होगा ये, तो सबसे पहले इन दोनों में सम आ रहा है फोर का, इन दोनों में आ रहा है एट का, इन दोनों में आ रहा है ट्वेल्व का, और इन दोनों में आ रहा है क्या सिक्सटीन का, सिक्सटीन का ऐड कर लेते हैं तो सिक्स और थ्री, थ्री फोर हो गया ना, फिर इनमें हो जाएगा ट्वेंटी का, तो सिक्सटी थ्री आंसर आना चाहिए ऑप्शन नंबर फोर, यहाँ हो जाएगा ट्वेंटी का डिफरेंस, क्योंकि ये फोर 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 का सीरीज बन जाएगा ये। Option number fourth is the right answer. ये यहाँ से फोर्टी वन, फोर्टी थ्री, टू, फिर प्लस टू, फिर प्लस टू, फिर प्लस टू, फिर plus two, fifty one, option number first. ये minus one, minus one, minus one, minus one, आगे हमें सीरीज की जरूरत नहीं है, तो option number first is the right answer. Arunachal Pradesh Itanagar, Arunachal Pradesh का जो कैपिटल है वो क्या है? ईटानगर। तो नागालैंड का जो कैपिटल है वो क्या है? Kohima. Option number second is the right answer.
<coughs> कंट्री का फर्स्ट पर्सन होता है प्रेसिडेंट, तो स्टेट का जो फर्स्ट पर्सन होता है governor. Option number fourth is the right answer. Cube और क्यूबॉइड सेम फॉर्म में होते हैं, तो स्क्वायर के फॉर्म में जो बनेगा इनमें से ट्रायंगल नहीं होगा, सर्किल नहीं होगा, पेंटागन नहीं, तो ऑप्शन हो जाएगा second option rectangle. Okay, thank you and best wishes for your good result.